Hi friends, welcome back to my channel तो मैं आज आपको बताऊंगी की बेज़ पुलाओ केसे बनाते हैं बहुती tasty लगता है बेज़ पुलाओ काने में तो एकदम जटपट से cooker पे मैं बताऊंगी की केसे बनाते हैं बहुती simple है और easy तरह केसे बन जाता है ज्यादा समय भी नहीं लगता इसे बनाने में अगर आप लोग खाना बनाना नहीं जानते हैं तो अभी ये जो बेज पुलाओ है वो बिलकुल आसान इसे बना सकते हैं बहुत ही आसान है इसे बनाना चिली देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं और इसको बनाने के लिए के के चाहिए तो चिली बिना देरी करते हुए आज के वीडियो को शुरू करते है तो बेच पुलाओ बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चावल ले लिए है आप कोई भी चावल ले सकते हैं तो मैंने यहाँ पे चोटे साइच के चावल ले लिए है इ तो इसको तीन-चार बार रूष्ण करे लेना है तो को तिन-चार बार स्षण करे लेंगे आप probam lma of Che karış से इससे तरह से सजब रज्द पानी वह बिल्कुल साफ है देख सकते हैं आप लोग तो इस तरह से आप लोगों को 3-4 बार अच्छे से वश करे लेना है तो मैंने तो इसे अच्छे तरह से 3-4 बार वश करे लिए हैं और अभी चलते हैं गेस की और तो गेस पे मैंने पहले से ही एक कुकर को गरब होने के लिए रख दिया है आप कुकर की जगा कराई पे भी बना सकते हैं लेकिन कुकर पे बनाने से यह ज़्यादा जल्दी बन जाता है इसलिए मैंने कुकर पे बना कर दिकाया है ताकि आप लोगों को आसानी हो बनाने में और उसके बाद मैंने यहाँ पे दो बरे चमच ओयल डाल दी है अब ही डिफाइंड ऑई लिया है मैंने यहाँ पे आप फैल की जगा गी भी ले सकते हैं अब हमारा ओयल जो है वह गरम हो favor क्रा थो मैंने यहाँ पे तीन चार दाल चिनी की टुकरे डाल दी हे और उसके बाद मैंने यहाँ पे दो ऐल लैची डाल दी है और उसके बाद मैंने यहाँ पे दो तेज़ पत्ते डाल दी है और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक बरेज़ा इसकी प्यास को लंबे स्लाइस में कट कहे लिए है वो डाल देंगे प्यास को डालने के बाद उसको तोरा फ्राइ कहे लेंगे तोरा सा color change होने तक देख सकते हैं प्यास का color तोरा सा change हो चुगा है तो मैंने यहाँ पे अदर चमर्च अदरत का paste डाल दिया है और अदर चमर्च लेसन का paste भी डाल दिया है और इनको भी अच्छी तरह से fry के लिए ताकि इसका जो कच्चपन है वो चला जाए तो देख सकते हैं मैंने इन दोनों को अच्छी तरह से fry के लिए है और उसके बाद जो वाश करके चावल डगाता वो डाल देंगे तो देख सकते हैं आप लोग मैंने सभी चावल को डाल दी है और अभी इसको अच्छी तरह से fry करेंगे चावल को तो चावल को आप जितना देर तक फ्राई करोगे आपका जो पुलाव है वो उतना ही टेश्टी बनेगा यहां पर तोरे दर के लिए इसने फ्राई कई क होना ही लिए उसके बाद आज और अचा में जीरा मं के डाल दिय ск उसके बद इसमें स्वादन सार नमक डाल देंगे और नमक को डालके फिर से इनको तोज़ा फ्राइ करेंगे ताकि इन सभी चीज़ जो है वह अच्छी तरह से चावल के साथ मिक्स हो जाए तो देख सकते हैं आप लोग मैंने इन सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ली है एक मिनिट के लिए और उसके बाद मैंने यहाँ पर एक गाजर को इस तरह से कद्दुकस कर ली है वो डाल देंगे और गाजर को डाल के उसे भी अच्छी तरह से तोरा मिक्स कहलें के सबी चीजों के साथ ताकि फो भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो देख सकते हैं मैंने गाजर को भी अच्छी तरह से मिक्स कई ली है उसके बद मैंने यहाँ पर हारा दनिया डाल दी है तोड़ा सा ताकि पुलाओ का फ्लेवर बहुती अच्छा आए तो देख सकते हैं मैंने इन से भी चीजों को अची तरह से mix कहे ली है और अची तरह से fry भी कहे ली है मैंने यहाँ पर लगबग 5 मिनिट के लिए सभी जो चावल मसाला सभी 5 मिनिट के लिए अची तरह से fry कहे ली है उसके बाद इसमें पानी डाल देंगे तो पानी में दिखाती हुआ आप लोगों को कितना डालना है तो तोरा सा मैंने पानी डाला है और पानी डालके फिर से मिक्स कहे लेंगे इस तरह से तो देख सकते हैं आप लोग पानी डालके मैंने अच्छी तरह से मिक्स कहे लिए है तोरा सा और उसके बाद इसमें फिर से पानी डाल देंगे तो पानी आप लोगों को इतना डालना है ताकि चावल अच्छी तरह से डूब जाए इससे ज्यादा आप लोगों को पानी नहीं डालना है तो इसमें और तोरा पानी डाल देंगे तो यह देख सकते हैं इस तरह से आप लोगों को पानी डालना है तो देख सकते हैं चावल तोरह सा डूब गया है इस तरह से आप लोगों को पानी डालना है उसके बाद टकन को बंद कर देंगे और इसमें एक सीटी आने देंगे गेस को लो ही रखेंगे एकदम लो फ्लेम पे रखेंगे गेस को नहीं तो हमा तोरह सा ही पाने डाला है तो देख सकते हैं कुकर पे एक सीटी आ चुकी है अभी डकन को हटाएंगे और अभी हमारा जो पुलाव है इसको चेक करेंगे अची तरह से पका है या नहीं तो एक सीटी आने के पाद आप लोग क्या करना ऐसे ही डकन लगा कर ही रखना तो तोरा कम पका हो तो डकन इस तरह से लगा कर रखने से जो चावल है वो अच्छी तरह से पक जाता है तो देख सकते हैं अभी हमारा जो पुलाओ है वो अची तरह से पक चुका है और बहुती प्यारा कलर आया है हमारा जो बेज पुलाओ है इसका तो आप इस पे हरे मटर भी डाल सकते है या जो ग्रीन अनियन होता है वो भी डाल सकते है या जो शिमला मिर्च है वो भी डाल सकते हैं तो फिलाल मैंने यहाँ पे सिर्फ काजर ही डाला है तो आप इस तरह से हरा जो सबजी है वो डाल कर बना सकते हैं तो चलिए इसको एक प्लेट पे निकाल लेते हैं तो मैंने यहाँ पे एक प्लेट ले ली है अब एक प्लेट पे निकाल लेंगे पुलाओ को गर्मा गरम तो यह जो पुलाओ है इस तरह से बना कर काने से बहुती टेस्टी लगता है अगर आप लोग को कुछ बनाना नहीं आता है तो यह किन मानिए बहुती इजी रेसिपी है यह जो पुलाओ है तो एक बार आप लोग जरूर बना कर ट्रा बेच पुलाव को निकार ले तो अभी हमारा बेच पुलाव वह त्यार है हमला है यहां पर देकॉर कर लिया है हरा दनिया से तो आप इसे सही का सकते है या चटने की साथ हुआ तो आप लोग बाना कर ज़लो ट्रै कीजी और इंजो arrives मेद Primeần आपने फ्रेंट्स के साथ भी शेयर किजिए और अगर आप लोगों को मेरी आज की डिसिपे अच्य हो तो मुझे लाइक कीजिए और कमेट भी जरूर किजी और आप लोग मेरे चनल पे ने हो तो फ्लीज मैरे चैनल को जरूरे सब्सक्राइब कीजिए कि असемë